नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। अभी थोड़ी देर पहले मेरे एक मित्र ने मुझे फ़ोन करके बताया, साइंटिस्ट है और Israel की लेबोरेटरी में काम करते हैं। और मैंने पहले भी कहा था कि कोविड के दौरान मैं बहुत से साइंटिस्टों से जुड़ा था और हम लोगों ने एक अच्छा रिसर्च किया, ख़ासतौर से कोविड को समझने के लिए। उसमें कुछ यूएस के भी थे, काफ़ी लोग हम लोग मिले भी। तो अभी मेरे मित्र ने मुझे बताया कि एक ईरान का स्टेटमेंट दिया कि ईरान का ये कहना है कि हम एक ऐसा वेपन सब यूज़ करेंगे जिस जिसको देख के और जिसके बारे में दहशत फैल जाएगी, ख़ास तौर से Israel में। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि Astrologically क्या ऐसा दिखता है क्या? देखिए, राहु जो होता है इन सब बवंडरकारी को रिप्रेजेंट करता है। राहु बहुत ही मिस्टीरियस प्लेनेट होता है और केतु उसका एक हिस्सा है और केतु का जो प्रॉपर्टीज होती है वो भी बड़ी विध्वंसक होती है। मतलब आप उसको आ, समझ नहीं सकते कि केतु और मंगल मिलके क्या-क्या खेल कर सकते हैं। तो मैंने सोचा कि चलो एक बार ईरान की कुंडली देखते हैं, बहुत दिनों से कुंडली नहीं देखा, जबकि मिडिल ईस्ट में इस समय जो स्थिति है वो बड़ी खतरनाक है। आपको ध्यान होगा मैंने बहुत पहले कहा था कि जितने भी मैन मेड रिलीजन्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। उनके ख़त्म होने के आप ही देखिएगा, ख़ासतौर से ऐसे धर्म जहाँ पे हिंसा है और जहाँ पे मानवता नहीं है, वो धर्म धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। क्योंकि जो परमात्मा है, जिसको किसी ने देखा नहीं है, जो निरंकार है और जिसका कोई रूप नहीं है, जो कभी जन्म नहीं लेता, वो सिर्फ प्रकट होता है, जिसकी बनाई हुई सृष्टि है, यदि आप उसके ही खिलाफ चलोगे तो वो आप बचने वाले नहीं हो। क्योंकि मेरी जितनी भी स्टडी रही है आज तक की, अब पूरे जो मायने हैं बदल गए हैं और ये समझ में आ गया कि परमात्मा जो है वो सिर्फ एक है और वो एक एनर्जी के शेप में है, जिसको जो हर व्यक्ति को अपने अलग रूप में दिखता है और वो उसका अपना ही एक अनुभव होता है। हर आदमी की अपनी आस्था है, मैं उस पर कमेंट्स नहीं करूँगा, लेकिन मैंने ये ज़रूर कहा था कि मैन मेड रिलीजन्स जो होंगे वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे और अल्टीमेटली जो है दुनिया एक नए दायरे पे चलेगी, एक नए रास्ते पे जाएगी। और वो जो पीरियड आइडेंटिफाई है 2030-32 के आसपास, और वहाँ पे एक हमको एक ऐसी व्यक्ति का सपोर्ट मिलेगा जो एक संत होगा, जो एक नए रास्ते पे ले जाएगा, जो एक शांति का रास्ता होगा। ये वक्त बताएगा, देखते हैं उसमें, क्योंकि बहुत बहुत लोगों से मिलना जुलना होता है, नई नई चीज़ें होती हैं, बहुत लोगों से मैं मिला भी हूँ, कुछ लोगों को आइडेंटिफाई भी किया है। और ऐसा नहीं है कि उसका संबंध सिर्फ भारत से ही होगा, वो कहीं पे भी हो सकता है। तो आइए देखते हैं कि ईरान क्या कुछ ऐसा कर सकता है। तो ईरान की जो हम लोग कुंडली लेके चलते हैं वो फर्स्ट अप्रैल 1979 की हम लोग कुंडली लेके चलते हैं ईरान की। और यहाँ पे मैं यदि शॉर्टकट में देखूं तो जुपिटर की महादशा में मार्स का अंतर है और जो पीरियड अभी 22 अक्टूबर से जो राहु इसमें कनेक्ट होगा वो राहु बाउंडर कराएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ईरान जो थ्रेट कर रहा है उसमें कहीं ना कहीं कोई दम है। गोचर में यदि हम जाके देखें कि कौन सा प्लैनेट्स कहाँ बैठा हुआ है तो शनि रेट्रोग्रेड है मीन कुंभ राशि में और गुरु वृष राशि में वक्री पड़ा हुआ है। और ये दोनों प्लैनेट जो होते हैं वो देखा जाए तो ईरान की कुंडली में ग्यारहवें घर पे और आठवें घर पे, खास तौर से शनि का आठवें घर में बैठना एक समस्याओं को बढ़ाता है। यही हम जब Israel की कुंडली में देखते हैं तो Israel की कुंडली में राहु की महादशा है और ये राहु आठवें घर में बैठा हुआ है। मैंने अक्सर बोला है कि जब भी राहु का संबंध मंगल से होता है वो साहस को दुस्साहस में बदलता है। और इस समय जो Israel की का जो मोड ऑफ एक्शन है, खासतौर से मुस्लिम कंट्रीज को लेके, वो साहस को दुस्साहस में बदलकर वो काम कर रहा है। और अभी जितना भी कुछ हो रहा है मिडिल ईस्ट में वो बहुत ही भयानक है। तो क्या Israel को शेर का सवा शेर मिलेगा? मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसे वेपन्स यूज होने वाले हैं जो कोविड कोरोना टाइप के जो आपके वेपन्स होंगे। पहले भी मैंने आपको कहा था कि कोविड का जो वायरस था वो लीक हो गया, अदरवाइज वो इन समयों के लिए रखा गया था। तो कुछ इस टाइप की प्रॉब्लम्स आएंगी खासतौर से ईरान और Israel में, और बाद में ये धीरे धीरे न्यूक्लियर की तरफ जाएंगी। केमिकल, राहु केमिकल है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आगे चल के केमिकल वेपन्स भी यूज कर सकता है और उस ईरान को कहीं ना कहीं से बाहर कंट्री से सपोर्ट मिलेगा। और ये जो पूरा इलाका होगा ये आप देखिएगा बहुत ही कहते हैं ना कि आग के गोले के रूप में बनेगा, मतलब ये पूरा का पूरा जो है आगे चल के ख़त्म हो जाएगा। इसका जो पीरियड मैंने आइडेंटिफाई किया हुआ है 2030-32 के बीच में, मतलब ये हुआ कि ये 24 से 30 तक के बीच में अब ये वॉर चलती रहेगी, ये वॉर ख़त्म नहीं होने वाली। क्योंकि मैंने अक्सर बोला है कि अल्टीमेटली 7-8 nuclear bombs फटेंगे और वहाँ जाके एक डिजास्टर दिखेगा।
पॉपुलेशन इतनी बढ़ गई है कि उस पॉपुलेशन को वन फोर्थ में आना है, तो ये सब ऐसे ही चलेगा। अभी जो एक स्टेटमेंट आया उसमें दम है और उसमें आप ये मान के चलिए कि अगले दस दिनों के अंदर हम कोई बहुत बड़ा एक ऑपरेशन देखेंगे, ख़ासतौर से ईरान और Israel और सराउंडिंग कंट्री में जो उसका, उसका जो रेडिएशन होगा वो बहुत ही खतरनाक होगा। मैं तो परमात्मा से प्रेयर करूंगा कि ऐसा कुछ ना हो, लेकिन कहते हैं ना कि विनाश काले विपरीत बुद्धि, जो एक धर्म और जो पैसे की और जो जिद है हर कंट्री में अपने आप को बेहतरीन साबित करने का, इसका विनाश ऐसा ही हो, होता है और ऐसा ही होगा। तो खासतौर से मैं इस वीडियो के माध्यम से हमारे जो इंडियंस फंसे हुए हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो ईरान और Israel से निकल लें वहाँ से, क्योंकि वहाँ पे बहुत डिजास्टर है और स्थिति इतनी ख़राब होगी कि फिर आप लोग निकल नहीं पाएंगे। तो ख़ासतौर से कहते हैं ना कि जो प्राप्त है वो पर्याप्त है, जो है आपके पास जितना भी धन है उसका लेकर निकलिए और अपने घर में आइए, अदरवाइज़ क्या है कहीं फंस ना जाए आप। तो ये एक साइंटिस्ट के रिक्वेस्ट पे वीडियो दिया था, बिल्कुल सही है कि नेक्स्ट फिफ्टीन डेज जो होंगे वो बड़े खतरनाक होंगे और आगे धीरे धीरे समय जैसे बढ़ेगा और गंभीर होता जाएगा, आगे पीछे होगा, लेकिन दशा अंतरदशा गोचर जो है वो डिजास्टर की तरफ जा रही है। और ख़ासतौर से जब शनि मीन में जाएगा जुपिटर की राशि में, वहाँ पे जब पहुँचेगा तो आप देखिएगा कि क्या कत्लेआम होगा। और ये जो मैन मेड रिलीजन जितने भी हैं, ये आप देखिएगा धीरे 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 ये एक इनके ऊपर क्या कहते हैं ना कि जिससे घास कटी जाती है वैसे इनकी कटाई होगी और ये अपने आप ही अपने आप को ख़त्म करेंगे। नमस्कार।